जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my jaan पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हैं Bharat का चीन और पाकिस्तान बड़े दुश्मन हैं और हमें ये दोनों दुश्मन देशों के खिलाफ हमेशा अपने आर्मी को ज़्यादा स्ट्रांग रखना ज़रूरी है ताकि ज़रूरत पड़ने पर हम इनके खिलाफ लड़ सके। इसलिए दोस्तों, आपको पता होगा कुछ दिन पहले जो हमारा एयरफोर्स चीफ है आर के एस भदौरिया जी, उनका प्लान था Bharat को 2040 तक कम से कम 350 फाइटर एयरक्राफ्ट और ऐड करना होगा जो देश में ही बने होंगे। इसके बाद एयरफोर्स के फाइटर जेट को लेकर कई तरह का थ्योरी या फिर न्यूज आ रहा है। अब आज मैं एक ऐसे ही न्यूज के ऊपर डिस्कस करने वाला हूँ। ये एक ओपिनियन बेस्ड वीडियो होगा, कोई कंफर्म न्यूज़ तो है नहीं। डिफेंस रिपोर्टर है, उनका ये मानना है, उनका मानना है कि अब Bharat आगे जाकर एक्स्ट्रा Rafale बैच को ना खरीद कर उसके बदले Super Sukhoi को खरीद सकता है या फिर खरीदना चाहिए। आज मैं आप सबके साथ इसी टॉपिक पर डिटेल्स में बात करने वाला हूं। क्या Bharat को एक्स्ट्रा बैच के Rafale लेने के बदले Russia से नया Super Sukhoi या फिर sukhoi 30 SM2 jet को खरीदना चाहिए? अगर हम ऐसा करते हैं तो क्या हमारा एयरफोर्स की ताकत बढ़ेगा या फिर हमें Super Sukhoi को नज़रअंदाज करके Rafale की ओर जाना चाहिए? दोस्तों, जानने के लिए आप आखिर तक ये वीडियो को देखते रहिए और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, पहले मैं दोनों फाइटर जेट की हथियार, राडार और बाकी चीज़ों के ऊपर कंपैरिजन करने से पहले Super Sukhoi पर बात करना चाहता हूं। देखिए, Super Sukhoi को लेकर दो तरीके का कॉन्सेप्ट है। जैसे मैंने पहले आपको कहा, या तो हम जो हमारे पास अब प्रेजेंट टाइम में Sukhoi है उन्हें अपग्रेड करके Super Sukhoi बना ले, या फिर हम डायरेक्ट Russia से sukhoi 30 SM2 जो Sukhoi family का, sukhoi 30 फैमिली का सबसे लेटेस्ट और पावरफुल फाइटर जेट है, उसे खरीद ले। क्योंकि अगर हम पुराने फाइटर एयरक्राफ्ट को अपग्रेड करेंगे तो और 15-20 साल या 30 साल तक मैक्सिमम उसे यूज कर पाएंगे। लेकिन अगर हम एक नया जेट को ले लेते हैं तो उसका लाइफ टाइम और ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके साथ Rafale के बदले Super Sukhoi या sukhoi 30 SM2 खरीदने के पीछे सबसे बड़ा दलील ये दिया जाता है, अगर हम 36 Rafale और खरीदते हैं उसमें जितना पैसा खर्चा होगा, अगर हम Russia से sukhoi 30 SM2 के तरफ जाएंगे तो हमें उसी बजट में ज़्यादा प्लेन मिलेगा। मतलब अगर हम 36 Rafale ले रहे हैं तो उसी रकम में लगभग 80 से 90 के करीब हम Russia के sukhoi 30 SM2 के फाइटर एयरक्राफ्ट को ले सकते हैं। और पहले से हम sukhoi 30 इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमारे लिए तो ये कोई नया जेट नहीं होगा। साथ में हमारा जो स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ है या फिर नंबर भी ज़्यादा रहेगा। लेकिन दोस्तों, सिर्फ नंबर ही इंपॉर्टेंट नहीं है, क्वालिटी भी चाहिए। अब मैं दोनों फाइटर एयरक्राफ्ट की कंपैरिजन करता हूँ, इंजन से लेकर उनका हथियार, राडार और बाकी चीज़ों के ऊपर। और दोस्तों, आखिर में आपको बताऊंगा क्या Bharat को 36 एक्स्ट्रा Rafale की ओर जाना चाहिए या फिर हम हमारे पुराने जो साथी है Russia से, वहां से फाइटर एयरक्राफ्ट को खरीदना चाहिए।
दोस्तों, सबसे पहले मैं दोनों फाइटर एयरक्राफ्ट के इंजन की बात करता हूँ। देखिए, जो सुखोई 30 SM2 है, माना जा रहा है कि उसमें सुखोई 35 का AL-41 सीरीज का ही इंजन लगेगा। अब हमारे प्रेजेंट टाइम में जो सुखोई 30 MKI है उनमें AL-31 सीरीज का ही इंजन लगा हुआ है। अगर हम थ्रस्ट की बात करें दोस्तों, सुखोई 30 SM2 में दो AL-41 सीरीज का इंजन है और हर एक इंजन लगभग 142 किलोन्यूटन का आफ्टर बर्नर थ्रस्ट पैदा कर सकता है। अगर हम सुखोई 30 MKI की बात करें तो उसमें जो AL-31 सीरीज का इंजन लगा है वो लगभग 123 किलोन्यूटन आफ्टर बर्नर थ्रस्ट को पैदा कर सकता है। मतलब लगभग जो Super Sukhoi होगा या फिर sukhoi 30 SM2 होगा, अब हमारा प्रेजेंट सुखोई से 20 किलोन्यूटन का थ्रस्ट ज़्यादा पैदा करेगा। अगर हम Rafale के साथ कंपेयर करें तो Rafale में भी दो इंजन लगा है, लेकिन उनका थ्रस्ट काफ़ी कम है। Rafale में जो M88 इंजन लगा है, हर एक इंजन लगभग 75 किलोन्यूटन आफ्टर बर्नर थ्रस्ट पैदा कर सकता है, लेकिन Rafale की साइज भी सुखोई के कंपेयर में छोटा है। इसी वजह से इंजन कम आफ्टर बर्नर थ्रस्ट तो पैदा कर रहा है, लेकिन वो सफिशिएंट है फाइटर एयरक्राफ्ट को आसमान में अपने मिशन को अंजाम देने में। अगर हम स्पीड की बात करें तो सुखोई 30 SM2 का स्पीड लगभग सुखोई 35 के बराबर ही हो सकता है और वो स्पीड होगा लगभग 2400 किलोमीटर पर आवर। और माना जा रहा है कि जो सुखोई 30 SM2 होगा उनमें सुपर क्रूज होगा और वो होगा 1170 किलोमीटर पर आवर, मतलब मैक 1.1 के करीब। अगर हम Rafale की बात करें तो Rafale की स्पीड है लगभग 1900 किलोमीटर पर आवर और Rafale की सुपर क्रूज स्पीड है मैक 1.4। यहाँ से Rafale Sukhoi 30 SM2 से आगे है। अगर कॉम्बैट रेंज की बात करें तो Rafale का है 1850 किलोमीटर। इसके साथ साथ दोस्तों Rafale का थ्रस्ट टू वेट रेशियो भी काफ़ी अच्छा है, 0.9 मतलब एक से कम है। अगर हम सुखोई 30 SM2 की बात करें, उसका वेट टू थ्रस्ट रेशियो एक से ज़्यादा है और कॉम्बैट रेंज भी 1600 किलोमीटर है, जो हमारे Rafale से कम है। अब मैं दोनों फाइटर एयरक्राफ्ट की राडार की बात करता हूँ। दोस्तों, अगर राडार की बात करें तो Rafale में ऐसा राडार लगा है, लेकिन जो सुखोई 30 SM2 होगा उसमें ऐसा राडार नहीं लगा है, उसमें पैसा राडार लगा है, लेकिन उसकी राडार की ताकत भी काफ़ी ज़्यादा ताकतवर है। सुखोई 30 SM2 में IRBIS-E radar लगा है। दोस्तों, ये राडार स्टेल्थ टारगेट को भी डिटेक्ट कर सकता है। रशिया की क्लेम के मुताबिक अगर कोई टारगेट का RCS 0.01 मीटर स्क्वायर है तो तकरीबन 90 किलोमीटर दूर से ये टारगेट को सुखोई 30 SM2 डिटेक्ट कर सकता है। अगर कोई फाइटर एयरक्राफ्ट या फिर मिसाइल का RCS 3 मीटर स्क्वायर के ऊपर है तो सुखोई 30 SM2 लगभग 350 किलोमीटर दूर इस टारगेट को डिटेक्ट कर सकता है। जो पाकिस्तान का JF-17 है उसका RCS काफ़ी ज़्यादा है, तो हमारे अगर Sukhoi thirty S M two हम लेते हैं या फिर हमारा राडार अगर आगे जाकर Super Sukhoi में अपग्रेड होता है तो साढ़े तीन सौ किलोमीटर, चार सौ किलोमीटर दूर हम उसे डिटेक्ट कर पाएंगे। इसके साथ साथ जो सुखोई 30 होगा वो एक साथ 30 एयरबोर्न टारगेट और 8 ग्राउंड टारगेट को डिटेक्ट कर सकता है और एक साथ 5 के ऊपर एयरबोर्न टारगेट को वो एंगेज कर सकता है। अगर हम Rafale के राडार की बात करें तो Rafale में आप सब जानते हैं R B E two radar लगा है जिसकी रेंज 200 किलोमीटर के ऊपर है और ये एक साथ 40 टारगेट को डिटेक्ट कर सकता है। इसके साथ दोस्तों Rafale में स्पेक्ट्रा इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सूट दिया गया है जो ये प्लेन की ताकत को काफ़ी बढ़ा देता है। हालांकि दोस्तों sukhoi 30sm2 में sukhoi 35 की तरह इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के लिए सिस्टम दिया जाएगा, लेकिन वो दोस्तों उतना ज़्यादा ताकतवर नहीं होगा। दोस्तों आखिर में मैं दोनों फाइटर जेट के हथियार के ऊपर आता हूँ। सुखोई 30 MKI में जहाँ 12 हार्ड पॉइंट है तो Rafale में 14 हार्ड पॉइंट है। sukhoi 30sm2 में भी वही तकरीबन 12 हार्ड पॉइंट होंगे और वो अपने साथ R seventy three, R seventy seven जैसे एयर टू एयर मिसाइल को लेकर जा पाएगा। इसके साथ K H thirty one, K H thirty one A, K H twenty nine जैसे एयर टू ग्राउंड मिसाइल को भी ये अपने साथ लेकर जा सकता है। और sukhoi 30sm2 में भी ब्रह्मोस मिसाइल का जो ब्रह्मोस ए है, जो ब्रह्मोस एयर लॉन्च वर्जन है, वो लग पाएगा, जिससे इस फाइटर एयरक्राफ्ट की ताकत और ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। अगर हम Rafale की बात करें तो ये अपने साथ मिका, मिटियर, हमर, स्काल्प जैसे खतरनाक air to air, air to ground और क्रूज मिसाइल को लेकर जा सकता है। हालांकि जो हमारा Rafale एयरक्राफ्ट है उसमें ब्रह्मोस ए तो नहीं लग सकता है, लेकिन आगे जाकर ब्रह्मोस एन जी को भी लगाया जा सकता है। हालांकि एयर टू एयर मिसाइल के मामले में जो Rafale के मिटियर है वो sukhoi 30sm2 के कंपेयर में थोड़ा बढ़त बना लेता है। इसके साथ दोस्तों जो Rafale की कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है। एक कंपेयर के मुताबिक Rafale के कॉस्ट 80 मिलियन डॉलर के ऊपर आ जाता है। अगर हम उसमें हथियार, मेंटेनेंस, स्पेयर पार्ट्स वगैरह जोड़ दे तो पर प्लेन 200 मिलियन के करीब हो जाएगा। लेकिन अगर sukhoi 30sm2 की बात करें तो उसका कॉस्ट वही 40 से 50 मिलियन डॉलर के बीच होता है। मतलब अगर हम एक Rafale लेंगे तो उसके कीमत में दो के करीब sukhoi 30sm2 आ जाएंगे। इसी वजह से कुछ दोस्तों का मानना है या फिर कुछ दो थ्योरी दे रहे हैं क्यों हम Rafale का एक्स्ट्रा बैच ले, उसके बदले हम सुखोई जो Super Sukhoi स्टैंडर्ड का होगा sukhoi 30sm2 उसे ले लें। देखिए दोस्तों, हर एक फाइटर एयरक्राफ्ट का ज़रूरत अलग-अलग होता है। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ एक ही टाइप का फाइटर एयरक्राफ्ट को ही यूज करें। हमारे पास पहले से ही 270 के करीब sukhoi 30 MKI है, हम आसानी से उसे Super Sukhoi स्टैंडर्ड का अपग्रेड कर सकते हैं। आखिर में मेरा ये ओपिनियन है, हमें और ज़्यादा नया sukhoi 30sm2 की ओर जाना नहीं चाहिए। अगर हमें ज़रूरत है तो Rafale, हमें अब ज़रूरत है और 2-3 स्क्वाड्रन और Rafale Jet की।
इसके साथ साथ हमारे पास जो अब सुखोई थर्टी एम के आई है, हम उसे अपग्रेड करके Super Sukhoi स्टैंडर्ड तक ले आए। दोस्तों आज के टॉपिक में बस इतना ही। आगे मैं बहुत जल्द Super Sukhoi के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा। अगर आप उस टॉपिक पर आर्टिकल पढ़ना चाहते हो तो नीचे पिन कमेंट में मिल जाएगा, लेकिन मैं एक दो दिन के बाद Super Sukhoi पर भी वीडियो बनाऊंगा। आपको ये टॉपिक कैसा लगा और आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हो? क्या Bharat को Rafale के बदले नया सुखोई जेट खरीदना चाहिए या फिर Bharat Rafale Jet ले और इसके साथ साथ हमारा sukhoi 30 एम के आई को अपग्रेड करके Super Sukhoi बना दे? नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा। और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों रुकता हूँ, बहुत जल्द और एक नया टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।